तो इस वक्त की बड़ी खबर पर एवीपी न्यूस की नजर लगातार बनी हुई है उत्तर प्रदेश में बड़ा ट्रेन हाथसा हुआ है 11 लोगों की जान जा चुकी और देखिए ताजा तस्वीरें जो सामने आ रही है रात का वक्त और ऐसे में राहत और बचाओ का काम कैसे चल रहा है जर देखिए कुछ लोग अंदर फसे हुए हैं उन्हें खिड़की के रास्ते निकालने की पोशिशे की जा रही है ये देखिए एक शक्स को कैसे खीच कर बाहर निकाला गया वहाँ पर बड़ी संख्या में लोगों की मौजूदगी प्रिशासन के लोग भी है और टॉर्च की मदद ली जा रही है चुकि अंधेरा ढल चुका है उतकल एक्स्प्रेस के 14 डिब्बे डीरेल हो गए पट्ट्री से नीचे उतर गए अभी भी बड़ी संख्या में लोग अंदर फसे हुए हैं इन बोगियों के अंदर और ऐसे में रहत और बचाओ का काम कैसे चल रहा है यह जो ताजा तस्बीरे आई हैं वो देखिए जरब जो लोग अंदर फसे हुए हैं कोशिश ये की जा रही है कि खिड़की के रास्ते उन्हें बाहर निकाल सकें जो सरीय उसमें लगे हुए उन्हें काटा गया है ताकि जगे बनाई जा सके और सबसे बड़ी जो प्रार्थमिक्ता है इस वक्त है वहाँ पर रहत और बचाओ दल की वो यही की जो लोग अंदर फसे हैं जल्द से जल्द उन्हें बाहर निकाला जाए क्योंकि इनमें से कई लोग ऐसे हो सकते हैं जो गंभीर तोर पर जख्वी होंगे जिन्हें इलाज की फॉरण जरुरत होगी और जैसे ही लोगों को बाहर निकाला जा रहा है फॉरण कुछ लोगों की बदत से उन्हें अम्बुलेंस में बिठा कर हॉस्पीटल की तरफ भेजा जा रहा है ये इस वक्त की ताज़ा तस्वीर है आप देख सकते हैं ये देखिए कैसे एक शक्स को निकाला गया कुछ लोगों की बदत से और भी बहुत सारे लोग अंदर फसे हुए हैं और अपनी बारी का उन्हें अब इंतजार और ये देखिए गैस कटर भी वहाँ पर है बखाइदा ताकि अगर कुछ लोग अंदर फसे हैं जिन्हें नहीं निकाल पा रहे हैं लोग वहाँ पर किसी रुकावट की वज़े से बाधा की वज़े से तो फिर ट्रेन के उस हिस्से को काड़ दिया जाए जान माल का बड़ा नुकसान हुआ होगा जिस तरह की स्थिती नजर आ रही है जिस तरह का ये हाथसा है 65 लोग जखमी है इस बात की पुष्टी की जा चुकी है और 11 लोगों की जान चली गई है ये संख्या लगातार बढ़ रही है ये हम आपको उसी ट्रेन के एक डिब्बे की तस्मीर दिखा रहे हैं जहां पर लोग फसे हुए है सेना के लोग भी वहाँ पर मौके पर तैनात है रहात और बचाओ का काम लगातार चल रहा है स्थानी पुलिस मौजूद है बहुत ही ये दुखद हादसा कई बौगी ना सिर्पलट गई बलकि कुछ डिब्बे तो एक के उपर दूसरे डिब्बे चड़ गए और ऐसे में जादा नुकसान हुआ होगा और इस खबर से जुड़ी बड़ी बातें आपको बताएंगी मेरी सहियोगी चित्रा तृपाची चित्रा बागे पूर्ण और दुखत बात यह है कि साथसे में 11 लोगों की जान चली गई है जबकि 65 से जादा लोग इस थानिय जितने भी अस्पताल इन में भरते करा गया है मैं जाओंगी हमारे कैमरा पॉर्ण पास में आएं और यह तस्वीरे हम आपको दिखाएं बाहर निकले उन लोगों के ओर से भी मदद की गई आपास कालीन खड़की आप यह देख पार है और उसके पीछे का हिस्सा यह तरह से शतिग्रस्त हो गया है यानि कि अंदर से बाहर आपारा काफी जादा मुश्किल इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना बड़ा यह हाथा लेकिन इस खड़की के जरिये एक शक्स को कैसे बाहर निकाला गया वो तस्वीरे जो हमारे कैमरे में कैद हुई है वो तस्वीरे लगातार हम आपको दिखा रहे हैं जो लोग तो अपने मन से आपातकालीन जो खड़की है उससे बाहर निकल गाया और देखे एक महिला एक महिला यहाँ पर जा रही है बुरी तरह से घायल हुई है और फिर से यह तस्वीर इस शक्स का पैर आपातकालीन देख सकते हैं यह तस्वीरे आपको विचलित कर सकती हैं कुछ और तस्वीरे इस वक्त हमारे असाइन्मेंट के पास है वो तस्वीरे हम कोशिश करते हैं आप तक कहुछाने की लेकिन बेहत दुर्भग्यपॉर्ण दुखत यह हाथसा जिससे 11 लोगों की जा ले ली है 65 ल कार नहीं किया जा रहा है यह जो ताजा तस्वीरे सामने आई हैं यह एक बर फिर से आपको दिखाते हैं यह कटी हुई पट्फरी है इसके उपर से ट्रेन दौड़ती है लेकिन वो पट्फरी बीच से टूटी हुई है इसका मतलब यहाँ पर जरूर कुछ गडबर था जै जी देखिए इस वक्त मैं बिलकुन स्वाट पर ही खड़ा हुआ हूँ और यहाँ पर रेलवे का दरसल जो है वो काम चल रहा था पट्री को लेके और पट्री का एक हिस्ता जो है वो पूरे तरीके से इहां पर कटा हुआ है तमाम जो NDRF वाले लोग हैं और बाकी सब मौक पर है और इस वक्त मैं पट्री देख सकता हूँ कि यह पट्री कटी हुई यह जगा से पीच में से और संबब्त जो ड्राइवर में है यह कटी हुई पट्री देखियोगी या पिर ट्रेन जो है डिरेल हुई होगी तो उसके बाद में फिर अचानक से इमर्जेंसी ब्रेक यह होंगे जिसके बाद में यह हाथा हुआ क्योंगी ट्रेन का आधा हिस्ता जो है वो तकरीबन जिस जगा से जिस पोर्शन से यह रेल की पट्री कटी हुई है उससे आगे निकल चुका है आधा ट्रेन का हिस्ता और आधी ट्रेन इस हिस्ते से जहां से पट्री कटी हुई यह उससे पीछे की तरफ है, तो धोल मिलाकर रेलबे की घोर लापरवाई यहाँ पर नजर आ रही है, तमाम जो उनके औजार है, वो यहाँ पर हम देख सकते हैं, जैंसेट जो मौझूद है, हतोडे जिन से रेलबे ट्रैक पर काम किया जाता है, वो यहाँ पर मौजूद हैं जो इस बात की तद्दीक करते हैं कि यहाँ पर रेलवे का काम चल रहा था इतना बड़ा हाथ सा तो यह संबब से पूरी तरीके से जो है धोर लापरवाई रेलवे की तरफ से हो सकती है जी बहुत बड़ी जानकारी हमारे समबाददाता रक्षित संगी इस वक देखते हुए रेलवे के और से बड़ी लापरवाही यह हो सकती है क्योंकि रेलवे ट्राक पर काम चल रहा था जैसा कि एबीपी न्यूस पर इस वक्त आप स्क्रीन पर तस्वीरे भी देख पा रहे हैं जगा जगा से जो पत्रियां है वो टूटी हुई है कटी हुई पत्रियां तो क्या बहा पर पहले से ही छति ग्रस्थ हो चुकी पत्रियों को ठीक करने का काम चल रहा था और इस बारे में जानकारी नहीं दी गई रक्षत एक बार फिर से हमारे दर्शकों को बताईए कि क्या बहाँ पर जगा जगा जो कटी हुई पट्रियां हैं वो रखी गई हैं यहाँ पर यह थोड़ा भी आप देख सकते हैं यानि कि बहाँ पर काम चल रहा था मरम्मत का दूसरे भी औजार तमाम आप देख पा रहे ह टीवी स्क्रीन पर बहाँ पर काम चल रहा था पट्रियों को ठीक किये जाने का यह चोटी सी पट्री जो इस वक्त आप देख पा रहे हैं और एबी पीडियूज इसी वज़े से कुछ सवाल भी पूछ रहा है इस हदसे के जिम्मेदार कौन है रेलवी की लापरवाही से क् हाथसा जोसे 11 लोगों की जानने लिए 65 लोग जखमी हुए हैं उनमें से कुछ की हालत बेहत गंभीर बनी हुए है दूसरा सवाल कटी हुई पट्री से ट्रेन पार करने की इजाज़त कैसे दी गई क्योंकि जहां पर भी अगर पट्री कटी हुई होती है वहाँ से ट्रेन क को गुजरने की जानी की इजाज़त कैसे दी गई एबेपी न्यूस का ये महतुपूर्ण सवाल है हमारे साथ रेवे बोर्ड के पूरु सदर से लगातार जुड़े हुए हैं साब से सीधा से सवाल जो तस्वीरे भी अपने दर्शकों को हम दिखा रहे हैं अगर वहाँ प ट्रेन की पटरी कटी हुई हो और उसको इजाज़त दे दी जाए ये कुछ पीसे जो हमें एकसिडेंट साइट पे मिलते हैं वो ये बास सही हो सकती कि उसके पहले काम चल रहा हो और जिस समय इजाज़त दी जाती है वो काफी सावधानी बर दी जाती है लेकिन जो एक से रुकर लेते हैं मौके का रक्षत सिंग हमारे संबाद्धाता वहां से जुड़ चुके हैं रक्षत दिखाए हमारे दर्शकों को तस्वीरे आप मौके की सेड़ी हैं मौके क transfese दिखा रहा हैं आप देख सकते हैं ओजार मेंग से रेल्वे मैं जोकर इहां पर करमचारी हैं जो काम कर रहे थे उनके तमाम औजार यहाँ पर देख सकते हैं कि यह वो औजार हैं जो यहाँ पर पड़े हुए हैं और ट्रैक का यह हिस्सा आप देख सकते हैं कि यह कटा हुआ है और इसके आगे की तरफ जैसे आप देखेंगे तो आगे की तरफ पुंदा को पुरा प देख सकते हैं कि जो ट्रैक का काट के बीच में डाला हुआ है तो धोर लापरवाही रेलवे प्रशासन की तरफ से यहां पर देखने को मिल सकती है रेल मंत्राले की तरफ से इतनी बड़ी चूक कैसे हो सकती है कि एक एक्सप्रेस ट्रेन जो है जो की पुरी से चलकर हरिद्व के लिए जाती है वह जब खतौली पहुचती है मुझफर नगर के तो ट्रैक का हिस्सा कटा हुआ है किसी के पास कोई सूचना नहीं होगी संबदत्य के ड्राइवर को कोई सूचना नहीं दी गई होगी और किसी बजा से जो है यह बड़ा हदसा हुआ है और यहां पर मौके यहां पर पड़े हुए है कि यहां पर बड़ा वजा यही है उसी की बजह से यहां पर चलता है तक घंटे पहले से जब ट्रेल पढ़ती है उसके बाद से और उसके बाद अब डिखा रहे हैं और जो रहें उनके तमाम जो चावी पाने हैं वह यहां पर देख सकते हैं कि बड़ी संख्छा में आजार लेकर इकना बड़ा काम जो है वह रेलवे ट्रैक पर चल रहा था और इसकी सूचना जो है जिसकी वज़े से इतना बड़ा हथा हुता है कि ये ट्रेन जो है आप दिबा मेरे ठीशे की तरफ देख सकते हैं दिबा जो है डिरेल हुआ है तकरीबन एक दर्जन डिबा जो है वो इस ट्रेन के उतकल एक्षिस के धिरूर हुए है और उसके बार में इपने बड़ी संदिया में जो है लोगों की हाँ पर मौत हुई है तो पूरा का पूरा जो मामला है वो घूम फिरकर रेलवे, रेल मंतराले की तरफ आता है प्रशासन की तरफ आता है क्योंकि इतनी बड़ी भोर जो लापरवाई है वो भला रेल मंत्राले, रेलवे विभाग की तरफ से, रेल प्रशासन की तरफ से कैसे हो सकते हैं। वो भला रेल मंत्राले, रेल प्रशासन की तरफ से कैसे हैं। ठीक किये जाने का काम चल रहा था और अगर ऐसा है इस वज़े से इतना बड़ा हाथसा हुआ है तो सीधे सीधे रेल वे इसके लिए जिम्मदार है। पुरे से हरिदबार जा रही ट्रेन जो हाथसे का शिकार हुई है। पट्रियां हैं जैसा कि इस वक्त आप देख रहे हैं और अगर ऐसा होता है आपको बता दी तो पहले से जानकारी दी जाती है जो भी ड्राइवर ट्रेन को लेकर जा रहा होता है। इसलिए सवाल पूछ रहा है क्या रेलवे की लापरवाही से हुआ है। चाहिए ये सवाल इस दिये क्योंकि रेलवे की जिम्मेदारी और जवाब देही सबसे जादा सामने आ रही है। ये है एबी बी नियूज आपको रखे आगे।